जय हिंद, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gyan for exam में। इस वीडियो में जो है एक ज्ञान बिंदु सर का जो Bihar daroga का एक बेहतरीन क्वेश्चन बैंक आया है और एक हमने इसको देखा तो बहुत ही बेहतरीन जो है हर एक सब्जेक्ट वाइज और जो प्रश्न दिया गया है उसमें बेहतरीन तरह तरह से सवाल को ऐड करके एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ इसमें दिया गया है। तो उम्मीद करेंगे ये सीरीज आपको बहुत ही पसंद आएगा। ठीक है, तो इसको डेली आप क्वेश्चन बैंक को आप देखेंगे और ये जो है डेली आपको एक एक वीडियो के रूप में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो जल्द से जल्द आप लोग इसके साथ जुड़े रहें, हमारे चैनल पे जुड़ जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अन्य लोगों तक इसको शेयर भी कर दें। तो देखिए आज का जो क्वेश्चन बैंक है इसके अंतर्गत हम 2018 में जो 1st शिफ्ट का पेपर हुआ था Bihar daroga का, इसका पेपर हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो पूरे वीडियो में बने रहेंगे, सभी जितने भी फैक्ट होंगे उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ आप लोग अगर हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं डेली क्यूज करने के लिए, ग्रुप डिस्कशन के लिए, तो आप लोग यहाँ पे जुड़ सकते हैं। यहाँ पर सारी डिटेल दी हुई है, मात्र निन्यानवे रुपये पर महीना के हिसाब से आपको चार्ज लगेंगे। अधिक जानकारी जो है आप इस नंबर पे ले सकते हैं जिसके अंतर्गत इन सभी बुक को कवर कराया जाता है। तो आप जल्द से जल्द जुड़े, सुपर फिफ्टी है, पचासी लोग को उसमें ऐड किया जाएगा, तो टाइम वेस्ट ना करेंगे। आइए अब देखते हैं जो है यहाँ पर बिहार पुलिस अवर निरीक्षक दरोगा नियुक्ति प्रारंभिक परीक्षा हल प्रश्न पत्र, परीक्षा तिथि है ग्यारह मार्च दो हज़ार अठारह, प्रथम पाली का। एक एक प्रश्न को हम लोग डील करेंगे और ये जो है चलिए कहता है कि सत्रिया किस राज्य की शास्त्रीय नृत्य शैली है। शास्त्रीय की अगर बात करें तो ये जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, असम। असम के शास्त्रीय नृत्य के बारे में ये चर्चा किया गया है सत्रिया। और जो कहता है कि भारत में जो है मुख्य रूप से वर्तमान में आठ शास्त्रीय नृत्य मौजूद है जो कि यहाँ पर है। और इसका मैं बात करूँ तो पीडीएफ जो है फ्री पीडीएफ हम आपको प्रोवाइड करा देंगे टेलीग्राम पे। ठीक है, तो प्रत्येक वीडियो का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे दिया हुआ है पूरे डिटेल के साथ। आप टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया हुआ है, वहाँ से ज्वाइन कर लेंगे, या फिर डायरेक्ट टेलीग्राम पर जा कर के Gyan4exam आप सर्च करेंगे, ऑफिशियल वाले में ज्वाइन कर लेंगे। ऐसे दो तीन चैनल और बने हुए हैं लेकिन ऑफिशियल पे ज्वाइन करेंगे। ठीक है, अब चलते दूसरा सवाल की ओर। दूसरा सवाल जो है यहाँ पर है। दूसरा कहता है कि भारत का प्रथम उर्वरक संयंत्र स्थापित किया गया था। तो भारत का जो प्रथम उर्वरक संयंत्र है यह सिंदरी के अंतर्गत किया गया है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। लेकिन कहता है कि भारत में प्रथम उर्वरक कारखाना उन्नीस सौ छह में ही रानीपेट तमिलनाडु में खोला गया था। लेकिन यहाँ पर जो सवाल पूछा गया है उसके अनुसार सिंदरी।
तीसरा नंबर सवाल है कि किसी तत्व के समस्थानिक से तात्पर्य है। तो किसी तत्व के समस्थानिक का मतलब वो होता है कि उस तत्व के वे परमाणु जिनकी द्रव्यमान संख्या अलग-अलग हो, वैसे को हम समस्थानिक कहते हैं। चलते अगला सवाल की ओर। सवाल जो है थोड़ा सा बीच में डिस्कशन के कारण जो है दूर दूर है। चौथा नंबर सवाल है कि निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने गुरुमुखी लिपि की शुरुआत की है? तो गुरुमुखी लिपि की जो शुरुआत है ये गुरु अंगद के द्वारा किया गया था और इन्होंने ही यानी कि गुरु अंगद ने ही गुरु नानक के जो लंगर व्यवस्था था इसको भी अस्थायी बनाने का काम किया था। पांचवा सवाल, पांचवा कहता है कि निम्न वक्तव्यों पर विचार कर सही उत्तर का चयन कीजिए। कथन कहता है कि हिमालय से निकलने वाली नदियां बारहमासी होती है, तो बिल्कुल सही है। दूसरा कहता है कि हिमालयी नदियों का उद्गम स्रोत हिमालयों में स्थित है, यह भी सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए, ए और आर दोनों पुष्टि करता है। सवाल आगे है हमारा छः नंबर कि किसी भी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल बनने के लिए कितने राज्यों में मान्यता जरूरी है? तो ये जो है मुख्य रूप से चार राज्यों के अंतर्गत मान्यता प्राप्त करनी होती है। फिर है सातवां सवाल कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में भारत में प्रथम सहकारी आंदोलन का आरंभ हुआ था? तो सहकारी आंदोलन का जो प्रथम बार आरंभ हुआ था वह हुआ था कृषि ऋण के लिए, तो यह ध्यान रखेंगे। लेकिन कहता है कि भारत में सहकारी आंदोलन का प्रारंभिक चरण 1904 से 11 के बीच में हुआ था। आठवां सवाल है कि नींबू बाजवो नामक बांध निम्नलिखित में से कौन सी नदी पर स्थित है? नींबू बाजवो नदी की अगर आप बांध की बात करें तो यह सिंधु नदी पर स्थित है और ये वर्तमान में लद्दाख में स्थित है। सवाल नंबर आगे है हमारा नौ नंबर कि किसी वस्तु की कीमत में वृद्धि से क्या अभिप्रेरित है? तो किसी भी वस्तु के वृद्धि से अभिप्रेरणा ये मिलता है कि मुद्रा के मूल्य में गिरावट और वस्तु के मूल्य में वृद्धि हो जाती है। यानी कि किसी वस्तु के मूल्य में अगर वृद्धि हो जाता है तो इसका मतलब यह है कि मुद्रा का मूल्य जो है वो गिर जाता है या फिर वस्तु के मूल्य में वृद्धि हो जाता है। दसवां सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सी पार्टी या संगठन डॉक्टर अंबेडकर द्वारा स्थापित नहीं किया गया है? दलित समाज शोषण मुक्ति मोर्चा मंच, समता सैनिक दल, स्वतंत्र मजदूर संघ या the Republic Party of India. तो इन सभी में देखा जाए तो द सम, दलित समाज शोषण मुक्ति मोर्चा मंच जो है ये अंबेडकर का नहीं है, बाकी अन्य सभी जो है अंबेडकर के द्वारा शुरू किया गया है। ग्यारह नंबर है कि संस्थाएं और संघ बनाने का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो संस्था और संघ आप जो अगर बनाते हैं तो ये केवल नागरिकों के लिए सुनिश्चित स्वतंत्रता का अधिकार के रूप में जाना जाता है।
बारह नंबर सवाल है कि ओजोन छिद्र से क्या तात्पर्य है। ओजोन छिद्र कहने का मतलब है कि समताप मंडल में ओजोन परत की मोटाई कम होना, यही कहलाता है ओजोन छिद्र। तेरह नंबर सवाल है कि संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो संयुक्त राष्ट्र दिवस यह मनाया जाता है 24 अक्टूबर को, क्योंकि इसकी स्थापना भी जो है 24 अक्टूबर 1945 को होता है। और देखिए यहाँ पर कुछ पॉइंट दिए गए हैं कि एक नौ दो हज़ार बाईस, सॉरी बीस, एक्साइज एसआई क्वेश्चन नंबर पचपन रिलेटेड, यानी कि प्रीवियस ईयर के सवाल जो है आने वाले एग्जाम में पूछे जाते हैं, वही यहाँ पर डिनोट किए गए हैं। अगला जो सवाल है वह आता है हमारा चौदह नंबर कि सूची एक को सूची दो से मिलान कीजिए। तो यहाँ पर देखेंगे बाघ आरक्षित क्षेत्र है और जो है यहाँ पर राज्य दिया गया। तो इंद्रावती, इंद्रावती जो बाघ अभ्यारण्य है ये छत्तीसगढ़ में है। पेरियार की बात करें तो केरल में, सिमलीपाल ओडिशा और बांदीपुर कर्नाटक में है। Option number C. वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेंगे ताकि सभी वीडियो का अपडेट आपको समय पे मिलता रहे। पंद्रह नंबर कहता है कि कौन सा संयंत्र तरल पदार्थों के विशिष्ट गुरुत्व को मापता है? तो तरल पदार्थ जो है विशिष्ट गुरुत्व को मापता है हाइड्रोमीटर, जिसे हम द्रव घनत्व मापी के नाम से भी जानते हैं। सोलह नंबर सवाल है सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, उद्योग और अवस्थिति दिया गया है। तो अब देखिए यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा आ, रेलवे उद्योग, रेलवे उद्योग की यानी कि रेलवे उपकरण की बात कर लें, फिर मोटर वाहन, पोत निर्माण और साइकिल। तो साइकिल की बात करें तो लुधियाना यानी कि डी का टू खोजिए पहले, ठीक है। उसके बाद अगर पोत निर्माण की बात करें तो कोचिन, आ, सी का वन खोजेंगे तो ऑप्शन नंबर ए में चला जाएगा। रेलवे उपकरण जो है हमारा हो जाएगा भिलाई के अंतर्गत और मोटर वाहन जबलपुर के अंतर्गत। अब आंसर इधर देख लेते हैं, यहाँ पर है, हाँ बिल्कुल हम लोगों ने सही मिलाया कि रेलवे उपकरण भिलाई, मोटर वाहन जबलपुर, पोत निर्माण कोचिन, साइकिल लुधियाना। सत्रह नंबर है कि पौधे मिट्टी में घुले हुए नाइट्रेट को अवशोषित करते हैं तथा उन्हें परिवर्तित कर देते हैं किसमें? तो पौधे जो है ये परिवर्तित कर देता है प्रोटीन में। क्या कह रहा है कि पौधे मिट्टी में घुले हुए नाइट्रेट को अवशोषित करता है और उसे परिवर्तित करता है प्रोटीन में, नाइट नाइट्रेट को प्रोटीन में बदलता है। सवाल नंबर अठारह कहता है कि हवा में परागण को क्या कहते हैं? तो हवा में परागण को नॉर्मल सी बात है कि हवा को हम वायु कहते हैं, तो वायु परागण ही होगा। अगला सवाल, सवाल नंबर उन्नीस से है कि युवा जो कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत एक कौशल विकास कार्यक्रम है जिसके द्वारा प्रारंभ किया गया है। तो युवा जो ये शुरू किया गया था दिल्ली पुलिस के तहत किया गया था, 2018 में किया गया था।
केसर का मुख्य उत्पादक राज्य कौन सा है? ये आप जानते होंगे, जम्मू कश्मीर है, ये ध्यान में रखेंगे। जल शोधन का कौन सा तरीका सूक्ष्म जीवों को नष्ट नहीं करता है? उबालना, निस्यंदन, क्लोरीनीकरण या फिर पराबैंगनी विकिरण। तो निस्यंदन जो है ये सूक्ष्म जीव को नष्ट करने का काम नहीं करता है। सवाल नंबर आगे है हमारा 22 कि एनएसडीएल का पूरा नाम क्या है? एनएसडीएल का कहने का मतलब है national securities depository limited, option number D, जो क्या काम करता है? तो शेयर और बॉन्ड कैसे संबंधित काम करता है। कीट दंश में होने वाली खुजली किसके कारण होती है? तो ये याद रखेंगे फॉर्मिक अम्ल होता है। कीट यानी कि खास करके जो मधुमक्खी वगैरह काटता है उसमें फॉर्मिक अम्ल चींटी में होता है। निम्न हस्तियों पर विचार करें और कौन थिएटर से जुड़ी हस्तियां हैं जो बताना है। तो कहता है नसीरुद्दीन शाह, गिरीश कर्नाड, डॉली ठाकुर और मकरंद देशपांडे, ये सभी के सभी जो है ये थिएटर से जुड़े हुए हैं। सवाल नंबर है हमारा 25 कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ स्थित है? तो महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान ये पोर्ट ब्लेयर के अंतर्गत स्थित है, अंडमान द्वीप समूह में स्थित है। 26 नंबर सवाल कहता है कि कुछ नहीं में से कुछ का सर्जन किस नियम के विरुद्ध है? कुछ नहीं में से कुछ का सर्जन किस नियम का विरुद्ध है? तो द्रव्यमान ऊर्जा का संरक्षण से संबंधित है। अगला सवाल सत्ताईसवां सवाल कहता है कि भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है? केन्या, मैक्सिको, इंडोनेशिया और ब्राज़ील। इनमें जो मैक्सिको है, मैक्सिको से होकर के भूमध्य रेखा नहीं गुजरता है। बाकी अन्य सभी भूमध्य रेखा जो है ये जीरो डिग्री देशांतर को हम सॉरी अक्षांश को कहते हैं और इन सभी देशों से गुजरता है। सवाल नंबर 28 कहता है कि विश्व के इतिहास में पहली परमाणु आपदा कब हुई थी? तो पहला परमाणु आपदा होता है हमारा कब? आठ अगस्त सॉरी छः अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को, ऑप्शन नंबर डी। दूसरा हुआ था हाँ, कुछ दिन बाद ही। आगे उनतीस नंबर सवाल है कि हस्तांतरण मूल्य का संबंध निम्न में से किससे है? हस्तांतरण मूल्य का मतलब होता है कर एवं लेखांकन से, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसमें जो बीच बीच में डिस्कशन दिया गया इस कारण से क्वेश्चन जो है थोड़ा डिस्टेंस पे है, ठीक है, तो थोड़ा आगे पीछे करने में प्रॉब्लम होता है हल्का सा। तीस नंबर कहता है कि भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई ट्यूबवेल द्वारा की जाती है? तो सर्वाधिक सिंचाई जो है उत्तर प्रदेश में किया जाता है। सवाल है इकतीस नंबर कि गौतम बुद्ध के संवादों की भाषा क्या थी? तो गौतम बुद्ध के संवाद की भाषा पाली हुआ करता था और पाली भाषा में ही इन्होंने संवाद किया था, इसलिए ये ज़्यादा फेमस हुआ। बत्तीस नंबर है कि विश्व एड्स दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? ये सब जान रहे होंगे कि विश्व एड्स दिवस जो है एक दिसंबर को मनाया जाता है।
तैंतीस नंबर सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन रक्षा मंत्रालय के विभाग हैं? तो रक्षा मंत्रालय के विभाग के अंतर्गत देखा जाए तो रक्षा विभाग, रक्षा अनुसंधान एवं विकास विभाग और जो है वह हो जाएगा हमारा रक्षा उत्पाद विभाग। ये सभी के सभी जो है रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है, लेकिन रक्षा वित्त विभाग जो है रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत नहीं आता है। चौंतीस नंबर सवाल है कि निम्नलिखित में से किस शहर में बांग्लादेश द्वारा नया कूटनीतिक केंद्र यानी कि डिप्लोमेटिक स्टेशन खोला गया है? तो डिप्लोमेटिक स्टेशन ये खोला गया है चेन्नई के अंतर्गत और सात अगस्त 2017 को। ये अगर देखा जाए तो उस हिसाब से करंट का सवाल है, ठीक है, उस समय के। फुटबॉल में ध्यानचंद पुरस्कार 2017 में किसे सम्मानित किया गया था? यह भी करंट का है, सैयद शाहिद हकीम को दिया गया है। और ध्यानचंद पुरस्कार का शुरुआत जो है 2002 में किया गया है। बंगाल के विभाजन को रद्द किया गया था किसके समय में? तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय में किया गया था 1911 के अंतर्गत। अगला सवाल है हमारा सैंतीस नंबर कि भारतीय रॉकेट से छोड़े गए विश्व के सबसे छोटे अंतरिक्ष यान का नाम क्या है? तो सबसे छोटे अंतरिक्ष यान का नाम है स्प्राइट, ऑप्शन नंबर सी। और ये जो है यह भी करंट का ही सवाल है, तेईस जून 2017 को ये छोड़ा गया था। भारत में पहली बार किसने वार्षिक आय को अनुमानित किया था? तो वार्षिक आय को देने वाले जो थे अठारह सौ सड़सठ अड़सठ में दादा भाई नौरोजी ने दिया था, बीस रुपया व्यक्त किया था। उनचालीस है कि फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता है? फ्रंटियर गांधी के रूप में खान अब्दुल गफ्फार खान को कहेंगे, ऑप्शन नंबर बी। चालीसवां है कि निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन राष्ट्रपति को किसी भी मसले को पुनः विचार के लिए मंत्रिमंडल को भेजने की शक्ति प्रदान करता है? तो राष्ट्रपति के पुनः विचार के लिए मंत्रिमंडल का शक्ति दिया था चौवालीसवां संविधान संशोधन, जो कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उन्नीस सौ अठहत्तर में। इकतालीस नंबर सवाल है कि सूची एक को सूची दो से मिलान करना है और सूची एक में है संवैधानिक प्रावधान और सूची दो में है स्रोत, तो मिलाइए। मौलिक अधिकार की बात करें तो ये हो जाएगा चौथा नंबर पे अमेरिका के साथ। राज्य के नीति निर्देशक तत्व की बात करें तो आयरिश यानी कि आयरलैंड के साथ। केंद्र राज्य संबंध की अगर बात करें तो यानी कि संघीय वाला, तब हमारा हो जाएगा कनाडा के साथ और संसदीय सरकार ब्रिटिश संविधान के साथ, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे मिला लीजिए, सी नंबर में है जो भी है वो। क्या क्या था कि मौलिक अधिकार अमेरिका के संविधान से, राज्य के नीति निर्देशक तत्व आयरिश के संविधान से, संसदीय सरकार ब्रिटिश संविधान, केंद्र राज्य संबंध कनाडा के संविधान से।
किसे भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक नियुक्त किया गया है? ये उस समय के अनुसार यानी कि 2017 के अनुसार राजीव महर्षि थे, वर्तमान में 2022 में जो है ये बदल गए हैं। सरक्रिक विवाद किन दो देशों के मध्य है? तो सरक्रिक विवाद जो है भारत और पाकिस्तान के बीच में होता है, ऑप्शन नंबर ए। ये गुजरात के आसपास का हिस्सा होता है सरक्रिक। चौवालीस नंबर सवाल है कि किस देश ने वर्ष 2040 ईस्वी तक पेट्रोल और डीजल कारों की बिक्री पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने का निर्णय लिया है? ये बात 2040 में करेगा, फ्रांस करेगा। निम्नलिखित में से कौन सा मोबाइल ऐप केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा सड़कों के रख रखाव हेतु बनाया गया है? तो क्या है कि कौन सा मोबाइल ऐप ये उस समय के अनुसार करंट का है, तो आंसर देखना पड़ेगा आरंभ है, आरंभ किया गया था 2017 में। छियालीस है कि भारत के किस राज्य को यूएन पब्लिक सर्विस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यूएन पब्लिक सर्विस अवार्ड से सम्मानित किया गया है पश्चिम बंगाल को। करंट का सवाल है, ज़्यादा फोकस नहीं करना है। सैंतालीस है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? तो ये प्रत्येक साल बदलता है रैंकिंग, लेकिन जारी कौन करता है? तो international food policy research institute, ये हमेशा सेम रहता है। अड़तालीस है कि नांगल किसके लिए जाना जाता है? तो नांगल जो है ये हमारा उर्वरक उद्योग के लिए जाना जाता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और नांगल जो है पंजाब के अंतर्गत स्थित है। अगला सवाल है हमारा उनचास नंबर कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में लिंगानुपात सर्वाधिक है? तो लिंगानुपात तमिलनाडु के अंतर्गत जो है ये इन ऑप्शनों के अनुसार दिया गया है, तो नौ सौ छियानवे। अगर ओवरऑल देखा जाए लिंगानुपात तो सबसे ज़्यादा जो है केरल के अंतर्गत होता है, ठीक है, दस सौ चौरासी यहाँ पर दिया गया है केरल के अंतर्गत। और सबसे कम जो है हरियाणा में है आठ सौ उन्नासी, यह भी यहाँ पे दिया हुआ है हरियाणा आठ सौ उन्नासी। लूसी दुनिया का सबसे बड़ा ज्वालामुखी विस्फोट किस द्वीप में हुआ है? ये भी करंट से संबंधित है, इंडोनेशिया में, लेकिन ये जगह फिक्स है तो ये हमेशा के लिए याद रख सकते हैं कि लूसी ज्वालामुखी इंडोनेशिया में है। उसके बाद आता है हमारा इक्यावन नंबर कि निम्न में से कौन सी प्रार्थना समाज की मांग नहीं थी? ठीक है, तो लड़के एवं लड़कियों की विवाह आयु में वृद्धि करना ये प्रार्थना समाज की मांग नहीं थी, लेकिन स्त्री शिक्षा, विधवा पुनर्विवाह और अस्पृश्यता की समाप्ति ये प्रार्थना समाज का मांग हुआ करता था। और प्रार्थना समाज की स्थापना अठारह सौ सड़सठ में आत्माराम पांडुरंग ने किया है। बावन नंबर कहता है कि भारत के लिए अमेरिका के कच्चे तेल का पहला नौभरण शिपमेंट किस बंदरगाह पर पहुंचा है? पारादीप ओडिशा के अंतर्गत स्थित है और यह भी करंट से संबंधित है। रामनाथ कोविंद भारत के राष्ट्रपति, तो रामनाथ कोविंद जो थे चौदहवें राष्ट्रपति बने थे भारत के। चलिए आप हमें बताएंगे कि भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति के रूप में कौन है, ये कमेंट में आप बता दें।
चौवन नंबर है कि सूची एक को सूची दो से मिलान करना है और सिंधु स्थल है और दूसरे जगह पे स्थान है। तो लोथल की बात करें तो ये लोथल जो है आपको मिलेगा कहाँ पर, तो लोथल मिलेगा गुजरात में। रोपड़ की बात करें तो पंजाब में, राखीगढ़ी की बात करें तो राखीगढ़ी हमें मिलेगा हरियाणा में, कालीबंगन जो है राजस्थान में, ऑप्शन नंबर बी। पचपन नंबर सवाल कहता है कि भारत के संविधान के उद्देशिका यानी कि प्रस्तावना के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है। पचपन का सवाल जो कह रहा है वो कौन सा सही है ये बताना है और यहाँ पे कूट से सही उत्तर चुनना है। तो कूट ए में क्या कहता है कि उद्देशिका स्वयं न्यायालय में परिवर्तनीय नहीं है। दूसरा कहता है कि उद्देशिका उन उद्देश्यों को बताती है जिन्हें संविधान स्थापित करना और आगे बढ़ाना चाहता है। उद्देशिका उस स्रोत को इंगित करती है जहां से संविधान अपना अधिकार प्राप्त करता है। तो ये जो प्रश्न के अनुसार है उद्देशिका के अनुसार तो सभी सही हो जाएंगे, ए बी और सी तीनों। छप्पन नंबर सवाल कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन पेटेंट के संदर्भ में सही नहीं है। पेटेंट के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है ये बताना है। तो यहाँ पर जो पेटेंट के लिए संबंध है वह अनंत समय के लिए किया जाता है, ये गलत है। पेटेंट की अवधि जो होती है बीस साल के लिए होती है, ये बात होगा और बाकी सभी के सभी सही है। संतावन नंबर है कि ब्रह्मपुत्र नदी अपने स्रोत से लेकर डेल्टा तक गुजरती है कहाँ से कहाँ से। तो ब्रह्मपुत्र नदी जो है ये चीन, भारत और बांग्लादेश से होकर गुजरती है, ऑप्शन नंबर सी। 58 है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत की सीमा से नहीं लगता है। चीन, बर्मा, भूटान, ताइवान। तो ये आप नॉर्मल सा सवाल है, आप जानते होंगे ताइवान जो है नहीं लगता। अगला सवाल है यूनेस्को का डायरेक्टर जनरल कौन है। ये उस समय के अनुसार है आद्रे अजोबे, ये 2017 के अनुसार वर्तमान में बदल गया है, करंट में पढ़ेंगे इसको। साठ है कि किस राजनीतिज्ञ ने द कोलिशन ईयर नामक पुस्तक लिखा है 1996 टू 2012, उन्नीस सौ छियानवे से 2012 का पुस्तक प्रणब मुखर्जी का है द कोलिएशन ईयर। अगला सवाल है हमारा 61 यानी कि इकसठ नंबर कि लोकतंत्र के बारे में निम्न कथनों पर विचार करें और उपयुक्त में से कौन सा सही है। तो कहता है कि इनमें लोगों द्वारा निर्वाचित सरकार का गठन होता है। लोकतंत्र में वर्तमान में सत्तासीन लोगों के हारने की संभावना काफ़ी होती है। प्रत्येक मत का मूल्य एक ही होता है। ये सभी के सभी सही है, ए बी सी। सकल घरेलू उत्पाद को डैश के रूप में परिभाषित किया गया है। तो सकल घरेलू उत्पाद जो है किसी अर्थव्यवस्था में एक वर्ष में उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाएं होती है, ऑप्शन नंबर ए।
ये तिरसठ है कि निम्नलिखित में से कौन सी मुद्राएं स्पेशल ड्राइंग राइट यानी कि एस डी आर की पेटिका में आती है? तो यहाँ पर देखेंगे तो उपयुक्त सभी कहता है, यानी कि क्या कह रहा है कि मुद्राएं स्पेशल ड्राइंग राइट की पेटिका में आता है। तो अमेरिका का डॉलर, जापान का येन, ब्रिटिश का पाउंड, चीन का युआन और यूरोपीय संघ का यूरो, ये सभी मुद्राएं जो है स्पेशल ड्राइंग राइट के अंतर्गत आता है। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र जैव विविधता का तप्त स्थल यानी कि हॉट स्पॉट एरिया माना जाता है? तो ये पश्चिमी घाट को माना जाता है। उसके बाद आगे जो सवाल है यहाँ है पैंसठ नंबर कि कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनने के लिए आवश्यक है? तो ये आपको पता होगा विटामिन के यानी कि फिलोक्विनोन। अगर ये सब आपको पढ़ना हो तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है, आप डिटेल में पढ़ सकते हैं, या फिर ज़्यादा बेहतर रहेगा कि पीडीएफ से ही पढ़ लिया करें, पीडीएफ टेलीग्राम पे है। गर्म रेगिस्तानों में तथा उनके चारों ओर पवन धूल से बनने वाली मृदा को क्या कहते हैं? तो इसको हम लोयस मृदा के नाम से जानते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है? तो कथन एक कहता है कि 326 बीसी में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया। दूसरा कहता है कि आम्भी जो कि तक्षशिला का राजा था ने सिकंदर और उसकी सेना का स्वागत किया। तीसरा है कि सिकंदर की मृत्यु 332 बीसी में हुई है। तो यहाँ पर सही जो है एक और दो सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। और सिकंदर की मृत्यु की बात जो 332 में है वो गलत है, क्योंकि सिकंदर की मृत्यु जो है 323 बीसी में होता है। 68 है कि India after Gandhi the history of the world's largest democracy नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? तो ये रामचंद्र गुहा है। India after Gandhi the history of the world's largest democracy, option number B. निम्नलिखित में से यूनेस्को की intangible cultural heritage humanity from India में क्या शामिल नहीं है? रमन, संकीर्तन, बिहू और योगा। तो बिहू जो है यूनेस्को के आ, इसमें intangible cultural heritage humanity from India में शामिल नहीं है। अगला सवाल कहता है सत्तर कि 1926 ईस्वी में नौजवान भारत सभा किसके द्वारा बनाई गई? तो नौजवान भारत सभा बनाई गई थी भगत सिंह के द्वारा 1926 में। इकहत्तर है कि संयुक्त राष्ट्र संघ ने वर्ष 2017 को डैश के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है। तो ये पर्यटन एवं सतत विकास के लिए करंट का सवाल है। किताबुल हिंद पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो किताबुल हिंद जो है अलबरूनी के द्वारा लिखा गया है। अगला सवाल, तिहत्तर है कि फरवरी 2017 में किस बैंक को भारतीय रिजर्व बैंक ने अनुसूचित बैंक का दर्जा दिया? तो इक्विटास लघु वित्त बैंक था, करंट का सवाल है। धारणीय विकास की संकल्पना किससे संबंधित है? बेहतरीन सवाल है, अंतरपीढ़ीय साम्य से संबंधित है, इसको याद रखेंगे। धारणीय विकास की संकल्पना अंतरपीढ़ीय साम्य से संबंधित। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित कीजिए, यानी कि निम्नलिखित को सुमेलित करना, आश्रम और आयु दिया गया है, ठीक है। तो ब्रह्मचर्य की अगर बात किया जाए तो ब्रह्मचर्य का जो उम्र होता है वो होता है पचहत्तर से सौ वर्ष में। फिर कहता है कि बृह गृहस्थ, गृहस्थ की बात करें तो ये होगा पचास से पचहत्तर, वानप्रस्थ की बात करें तो पच्चीस से पचास और संन्यास, सॉरी उल्टा हो गया है कुछ, हाँ माफ़ करेंगे। ब्रह्मचर्य की बात करें तो जन्म से पच्चीस वर्ष, उसके बाद गृहस्थ की बात करें तो पच्चीस से पचास वर्ष, वानप्रस्थ की बात करें तो पचास से पचहत्तर वर्ष और संन्यास की बात करें तो पचहत्तर से सौ वर्ष, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। पुनः मिला लेंगे, यहाँ से मिला लेते हैं। कहता है कि ब्रह्मचर्य जन्म से पच्चीस वर्ष, गृहस्थ पच्चीस से पचास, वानप्रस्थ पचास से पचहत्तर, संन्यास पचहत्तर से सौ। अगला सवाल है छिहत्तर नंबर कि निम्नलिखित में से किन्हें ऊर्जा संग्रहण के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है? ऊर्जा संग्रहण के लिए इस्तेमाल करेंगे संपीड़ित वायु, स्प्रिंग, बैटरी और संधारित्र, ऑप्शन नंबर डी। सतहत्तर है कि ब्लू चिप कंपनी क्या होता है? ब्लू चिप कंपनी क्या होता है कि ऐसी कंपनी जो आ, एक तरह से हम कह सकते हैं कि आर्थिक रूप से मजबूत के रूप में, यहाँ आंसर देख लेते हैं इसका। ब्लू चिप कंपनी जो है कि ब्लू चिप कंपनी आर्थिक रूप से बहुत मजबूत होती है, ऑप्शन नंबर बी। फिर है कि राजस्व में रैयतवाड़ी प्रयोग का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया है? तो रैयतवाड़ी जो है ये अलेक्जेंडर रीड के द्वारा किया गया था और इसमें जो है थॉमस मुनरो भी शामिल था, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। फिर आता है सेवेंटी नाइन कि निम्नलिखित में से कौन सी आग्नेय चट्टान नहीं है? आग्नेय चट्टान कौन सा नहीं है? तो सेल नहीं है, ऑप्शन नंबर डी। बाकी पीरिडोटाइट, ग्रेनाइट, स्कोरिया ये सभी आग्नेय चट्टान में शामिल है। अगला सवाल आता है अस्सी, क्या इस महिला क्रिकेट आईसीसी विश्व कप 2017 किस देश ने जीता है? इसको अभी याद करने की जरूरत नहीं है, इंग्लैंड ने जीता था। अभी 2022 वाला जो है भारत ने जीता, महिला विश्व कप जो है ऑस्ट्रेलिया ने जीता है इंग्लैंड को हराकर। इक्यासी नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? तो कागज़ का जलना जो है रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है, यानी कि जो जल जाए वो फिर पूर्ण अवस्था में ना आए, वैसा हम रासायनिक परिवर्तन कहते हैं।
82 है कि निम्नलिखित में से किसने विश्व का सबसे लंबा 100 जीबीपीएस तकनीकी आधारित अंतः समुद्री प्रणाली आरंभ किया है? तो ये टाटा करंट का सवाल है। निम्नलिखित में से कौन अंतर्राज्यीय परिषद का गठन करता है? तो अंतर्राज्यीय परिषद का गठन करने के लिए जो होता है ये दो सौ तिरसठ अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति करता है, ऑप्शन नंबर सी। फिर सवाल है कि कौन से आईआईटी संस्थान ने एमबीबीएस पाठ्यक्रम में शामिल करने की घोषणा की है? तो ये खड़गपुर करंट का सवाल है, याद नहीं रखेंगे। अगला सवाल है कि विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये हो जाएगा बोरोबुदूर बिहार इंडोनेशिया में स्थित है, ऑप्शन नंबर बी। हड़प्पा स्थल किस नदी तट पर स्थित है? तो हड़प्पा की अगर बात करें तो ये रावी नदी के तट पर स्थित है। K N O two, K N O two रासायनिक सूत्र है किसका? तो K N O two potassium nitrate का सूत्र होता है, ऑप्शन नंबर डी। सवाल है अट्ठासी कि निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? सैंडलवुड आंशिक मूल परजीवी, कस्क्यूटा परजीवी, नेफेंथिस मांसाहारी और फंगस स्वपोषी। तो फंगस जो है ये स्वपोषी के रूप में नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, परजीवी होता है फंगस। 89 है कि निम्नलिखित में से कौन सा गैसीय वायु प्रदूषण नहीं है? तो हाइड्रोकार्बन जो है गैसीय वायु प्रदूषण नहीं है, बाकी सल्फर के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड और धुआं जो है गैसीय वायु प्रदूषण माना जाता है। अगला सवाल है नब्बे कि निम्नलिखित में से किस राज्य ने ऑपरेशन दुर्गा नामक कार्यक्रम महिला सुरक्षा के लिए आरंभ किया है? तो यह हरियाणा ने किया था 2017 में, यानी कि करंट का सवाल है। सुनहरी गोल्डन चावल क्या है? तो गोल्डन चावल क्या है? तो एक ट्रांसजेनिक चावल की किस्म जिसमें कैरोटीन के लिए जीन तत्व उपलब्ध है, ऑप्शन नंबर सी। नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? नीति आयोग के उपाध्यक्ष उस समय के अनुसार जो थे, सॉरी माफ करेंगे, यहाँ पर आंसर जो दिया गया है राजीव कुमार दिया गया है, वर्तमान में भी राजीव कुमार ही हैं। एक मिनट, सॉरी उपाध्यक्ष है ना, नहीं वर्तमान में बदल गया है 2023 के अंतर्गत, आ, इसको देख लेंगे, ठीक है। अध्यक्ष के रूप में कोई सुमन बेरी करके आए हैं जो हैं, ठीक है, चेक कर लीजिएगा। हाँ देखिए यहाँ पर दिया भी गया है, वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन कुमार बेरी और सीईओ परमेश्वरन अय्यर नहीं है, ये बीवीआर सुब्रमण्यम करके कोई बदल गया है, ठीक है, ये चेक कर लेंगे, सीईओ यहाँ पे गलत गलत है। 93 है कि भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर पंचांग का यह पहला मास है, तो चैत महीना पहला होता है, ये ध्यान रखेंगे, और फागुन अंतिम होता है। मानव रक्त में पीएच साधारणतः कितना होता है? तो मानव रक्त का पीएच मान 7.4 से 8 यानी कि 7.5 से 80।
नाइन्टी फाइव, नाइन्टी फाइव है पुस्तक I do what I do of reform rhetoric and resolve के रचयिता कौन है? तो ये रघुराम राजन थे, जो कि भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर भी थे। जब एक अर्थव्यवस्था स्फीति दबावों से गुजर रही हो तो क्या उपाय अपनाने चाहिए? तो इस अवस्था में प्रत्यक्ष कर को बढ़ा देना चाहिए, ऑप्शन नंबर केवल ए कहता है। क्या है कि जब अर्थव्यवस्था स्फीति दबाव से गुजर रही हो तो उस समय प्रत्यक्ष कर को, डायरेक्ट टैक्स को बढ़ा देना चाहिए। 97 है तेज क्या है? तेज की अगर बात करें तो तेज जो है डिजिटल पेमेंट बैंक है, वो जो अभी गूगल पे जो यूज करते हैं ना, वही गूगल पे का ही पुराना नाम था तेज। 98 है कि निम्नलिखित में से कौन चंगेज खां का समकालीन था? चंगेज खां का समकालीन था सुल्तान शमसुद्दीन इल्तुतमिश, यानी कि इल्तुतमिश के समकालीन था चंगेज खां। आगे सवाल नंबर 99 कहता है एन ए एफ टी ए के सदस्य है, तो एन ए टी एफ का अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको, यानी कि North America free trade agreement यानी कि नाफ्टा के रूप में जाना जाता है, अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको शामिल है। आखिरी सवाल है कि सर्वोच्च न्यायालय ने निजता के अधिकार को संविधान के किस मूलभूत अधिकार के अधीन रखा है? तो ये 21 के अंतर्गत आ जाता है, प्राण एवं दैहिक संरक्षण के अधिकार के तहत। तो ये पूरे के पूरे जो सवाल है ये आपका 100 सवाल यहाँ पे कंप्लीट होता है। उम्मीद करेंगे आपको ये पसंद भी आए होंगे और इसी तरह से आप हमारे साथ कंटिन्यू बने रहेंगे। आपको जो है डेली एक एक सेट करके जो जितने भी प्रश्न हैं वो सब आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। तो इसी तरह से हमारे साथ बने रहें। वीडियो पसंद आए हैं तो लाइक और शेयर ज़रूर करेंगे और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेंगे ताकि आपको और सभी नोटिफिकेशन मिल जाए। और साथ ही साथ यह भी याद रखेंगे, अगर आप सुपर 50 में ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपका सारा डिटेल दिया हुआ है, यहाँ से आप डिटेल ले सकते हैं। ठीक है, डेली आपको कंटिन्यू क्लास कराया जाता है 4 से 6 घंटे की, तो वह भी है। आप 3 दोस्तों के साथ ज्वाइन करते हैं तो एक दोस्त आपके फ्री में भी ज्वाइन करेंगे, तो ये भी आप ध्यान रखें। मिलते हैं अगले सेट के साथ। बाकी अपना विशेष सुझाव हमें ज़रूर देंगे। अभी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।